हमलावर है चारों suspended सदस्य जैसे ही सदन में पहुंचे तो सयम लोड़ा ने कहा कि निलंबीत सदस्य को बाहर दिया जाए हंगामे के बीच में प्रश्मिकाल का को लेकर कारवाई शुरू हुई और बीज़ेपी के सदस्य ने एक बार फिर से हंगामा किया और वेल तक जा पहुंचे इनारे बाजिकरनी शुरू की विदानसब अधियक्ष ने सदन में तलक तेवर दिखाए और कहा कि संसदिये परंपराओं को चोट पहुंचाने का सफसे बड़ा श्रे राजेंदर राठोड को जाता है अधियक्ष ने कहा कि राज़सान में संसदिये परंपराओं को तोड़ने का श्रे भी उनी को जाएगा जब कल चार सदस्य को निलंबित कर दिया गया था उनके निलंबन बहाली से पहले आप उन्हें सदर में क्यों लेकर आए हैं अधिया था राज़सान जैसे के सदन के अधियर्ष ने कहा कि जब तक सदन की कारिवाई में इसा नहीं ले सकते लेकिन बावजुद वह सदन के अंदर आए बीतर आए और जोदार हंगामा नारेबाजी तक के दृष सामने आए हैं इस सवक्त की क्या खबर देखिए प्रशनकाल की कारवाई अभी भी चल रही है और अभी भी हंगामा जारी है नगातार भाज़पा के सदस्य जो है वो नारेबाजी कर रहे हैं रेट के मुद्दे को लेकर और बड़ी बाती है कि कल जिन चाक सदस्यों को डिलबित किया गया था वो आज सदन के बी में आकर नादेबाजी की और उसके बावजुद टीपी जोशी ने एक अनुर्टी पहल की आज उन्होंने जब भाज़पा की तरफ से लगाए गए सवाल नहीं पूचे रहे तो उन्होंने सवाल के नंबर की संक्या उनको भुकारा और उसके बाद मंतरी जो है वो जबाब थी आफनी अथ को बताते हैं कि सदन की गरिमा को बरकदा रखने वाजे तेता हैं लेकिन चार निलंबित सदस्यों को अंदर आ के यह क्यों लेकर आए और उसके बात अन호 गर नहां कर रहे हैं अगर क्यारों सदस्य कि लिलम्बित किया जा चुका है तो सदन के बीटर ही उसके मंतन होता कि उनकी पहली कैसे हो पहली के बाद ही उनको भीतर लाया जाना चाहिए यह जो है सदन की परंपरां उनकी जरीमा के अरूप नहीं है लेकिन रीट का जो मुद्दा जिसकी तपफीश हमकर देख रहे हैं स मामले में सीवियाई जांच की जो मांग की जा रही है जैसे हंगामा जोर्दार किया गया ऐसे सवाल भी उठाएगे कांग्रेसी विधायकों की तरफ से कि ये नजाइस किया गया है ये बेवजा विरोध करने के लिए विरोध किया जा रहा है बीजेपी की तरफ से इशू है ही नहीं कोई जान बूझ के क्रियेट करने की कोशिश है क्या लगता है कि बीजेपी जान बूच कर विरोध करने के लिए मात्र विरोध करने के लिए विरोध कर रही है देखे गगनिये सदन के पीतर जब किसी भी मुद्दे पे जब इस तरह का हंगामा होता है तो एक रंडितिक सोच के साथ होता है और रीट एक बड़ा मसला है इसमें कोई दोरा है नहीं है लेकि सरकार ने चुंकि लेवल टू की परिश्चा निरत कर दी और उसके बाद भी अगर इस तरह का हंगामा हो रहा है तो कई नहीं कारेवाई जो है सदन की वो बादित हो रही है कल भी हमने देखा कि हंगामा हुआ चार सदस्यों को निलंबित करने का प्रस्ताव आया एक्शन हुआ उसके बाद सदन में बाश्पा के नेता दरने पर पैट गए स्पिकर सीपी जोशी के समझाने पर बने लेकिन इससे क्या है कि प्रशनकाल जैसे मैसरपूर्ण अभी सदन को लेकर कारवाई बादित हो रह हैं तो बिल्कुल इप्रक्ष की तरफ से उठाए गया मुद्दा जो है वह वाजिव जुरूर हो सकता है जजबा ठीक हो सकता लेकिन तरीखा बिल्कुल गलत है ऐसे सवाल है फिरहाल विदान सभा की कारेवाई के एक बाद भी से रुक करते सोचांता हूंगे आपके बाद पूरा अधिकार है और सदन में इस तरह से कारेवाई